क्या आपने ufo का नाम सुना है? इन्हें लेकर दावा किया जाता रहा कि ये यान aliens के होते हैं। एक समय था, इस नाम की भी चर्चाएँ हुआ करती थी। अमेरिका में ऐसे एक के बाद एक ऐसी घटनाओं का जिक्र होने लगा था। ऐसी अज्ञात चीजें देखने के लाखों मामले सामने आए। इन पर अच्छे से जांच भी हुई, लेकिन इनका सच कभी सामने नहीं आया। पर एक नए अध्ययन में ufo को लेकर अजीब नतीजे सामने आए हैं। इसमें ufo देखने का उस जगह के पर्यावरण से गहरा नाता था जहां ये देखे गए थे। उटाह यूनिवर्सिटी के भूगोल विशेषज्ञों के नए अध्ययन में इस अनोखे संबंध का पता लगाया है। शोधकर्ताओं ने 2001 से 2020 तक करीब अट्ठानवे हजार ऐसे मामलों की पड़ताल की जिसमें ufo देखे जाने की बात कही गई थी। उन्होंने खास तौर से यह जानने का प्रयास किया कि जब ये घटनाएं देखी गई थी, उस समय पर्यावरण के हालात किस तरह के थे। उन्होंने उस समय बादल, विमानों की मौजूदगी और पास में किसी सैनिक अड्डे के होने का भी पता लगाया। शोधकर्ताओं ने बताया कि ufo देखने के मामलों में अधिकांश मामले ऐसे थे जब आसमान साफ था, प्रकाश प्रदूषण कम था और दूर देखने में बाधा बनने वाले चीजें जैसे कि पेड़ आदि कम थे। ऐसे माहौल में असामान्य की पहचान करना आसान होता है। यह भी पाया गया है कि जहां पेड़ अधिक थे, वहां से ufo देखे जाने की रिपोर्ट कम है। शोधकर्ताओं ने इस संभावना को भी देखा कि हो सकता है कि किसी विमान या सैन्य गतिविधि को देखकर लोग भ्रमित हो गए हों और उन्होंने ufo देखने का दावा कर डाला हो, जबकि हकीकत में उनकी देखी चीज कोई विमान या सेना का विमान या हेलीकॉप्टर हो सकता है। खास तौर से सेना ऐसे इलाकों का उपयोग करती है जिसके बारे आसपास के लोगों को पता तक नहीं होता। स्टडी में एक रोचक बात यह पता चली है कि अधिकांश ufo देखे जाने की घटना पश्चिमी अमेरिका में देखी गई है। वहां इमारतें कम हैं और लोगों को यहाँ का आसमान ज्यादा साफ दिखता है। अध्ययन में इस बात की संभावना पर भी गौर किया गया कि कैसे शहरों की रोशनी से तो फर्क पड़ता ही है, जबकि निजी विमान और बढ़ते उन्नत सेंसर का उपयोग आसमान में उड़ती चीजों की पहचान कठिन हो रहा है। लेकिन एक बात साफ है, इनमें अधिकांश मामलों की सही तरह से पड़ताल नहीं हो सकी है।